दंपद, गाथा, कठा 110 या 110 ये संकिच सामने जो अरत होगे उनकी कठा है जयतुवन की इसकी कठा इसप्रकार है एक वार तीस के करीब जो भिकू थे नए सामने रहे और उने पवज्जा ली नएने आये थे पवज्जा ली पवज्जा लेके भगवान से जायत मांगी कि हमें यहां से काफी दूर एक जंगल है महां हम जाके जंगल में ध्यान साथना व्यपस्ना करेंगे हमें इजाजत है भगवान ने उस जंगल के वारे में जानकारी रखते हुए कहा कि आप जाते हुए सारी पुत्र से मिलके जाए उन्होंने बताया कि भगवान ने आप से मिलने के लिए कहा है सारी पुत्र बात को समझे उन्होंने एक अपना जो सिस्य था सावक संकिच नानाम का जो अरत था उसको भेज दिया जिसकी उमर साथ वरस के आसपास थी साथ वरस के आसपास में कई सावक कई भिक्कू अरत हुए हैं तो उन्हें साथ में भेज दिया 29 जो नए सामनेर थे और वो जंगल में जाके विपसना साधना करने लगे उसी जंगल में कुछ करीब 500 डाफों का लुटेरों का चोरों का एक पूरा का पूरा समूर रहत जाता था उस समूर को जब पता चली के यहां कुछ लोग आ गए हैं तो उन्होंने वहां प्रकरती की हिसाब से जो क्योंकि उन दिनों बली जो चलती थी बली का मतलब है कि जानवर को मानना या विक्ती की मानना भी ऐसा बताते हैं कि होता था तो उन्होंने नर बली के लिए एक भिक्कु की मांग की कि हमें एक विक्ती चाहिए हमें नर बली चला के प्रिशन करना है, हमारा काम ठीक नहीं चल रहा है ऐसा उनका अद्विस्वास, ऐसी उनकी मानेता थी तो कई जो नए विक्कुत थे उन्होंने अपने आपको पेस्कस की कि आप मैं चलूँगा, मैं चलूँगा, मैं चलूँगा और जो शकिंच सात वर्ष के अरथ थे, वो उनके सात मैं चल दिये सात वर्ष के बच्चे हो सात देखके जो जो चो डाखो का समू था, उनका माधाधन का उनका गुरो का सरगना था, सरदार था, वो देखके बड़ा आशरे में हुआ उसको बड़ा कोतुल हुआ बड़ी जिक्यासा हुई कि ये छोटा सा बच्चा बिक्कू भी है और ये इतना शांत और गंभीर है इसको बली का पता नहीं है साइद उन्होंने बली के बारे मताया कि हम तेरी ब्रदन काटने वाले हैं तो उन्होंने क बड़ा कि जैसा प्रिकटी जैसा नीम जैसा क्योंकि अरत के सब तो बड़े अनपे तुले होते हैं वह और जधा जिक्यासा में आगे कि बच्चे के चेहरे पर एक शिकन तक भी नहीं आई आएंके जपकी भी नहीं कहीं कोई सरण नहीं कुछ नहीं जैसा बच्चा पहले अरत को फरक नहीं पड़ता अरत होते ही वह हैं जिनके पास कोई भी वेदना समेदना सरी में आती है और टकरा के बाप पिछली जाती है कोई फरक नहीं डालती है उन्हें जिग्यासा हुई कि साथ वरस का बच्चा इतना इस्थिर क्यों है आखिर ये क्या चमतकार है उन्ह यहां बढ़ने लगी और उनकी बड़ी उत्सुकता हुई उन्होंने कहा कि क्या आप सुखी है उन्होंने कहा कि हम परम सुख है निप्बान परम सुख होता है विक्कु ने पूछा कि आप सुखी है तो उन्हें का हम तो बड़े दुखी है यतना हम तूट पार्ट करते है इतना मल लाते हैं फिर भी हम प्रशान रहते हैं जबकि आपके पास सब कुछ नहीं है इस रहसिये को जाओने के लिए उन्होंने जानना चाहा तो भिकु नै कहा कि आपको पवज्ज लेनी पड़ेगी पवज्ज लेने के लिए वो त्यार हुए विक्कु ने उनको पवज्जा दी ही, साहे लोग वहां विक्कु बन गे ये बात भगवान बुद्ध को पता चली, भगवान बुद्ध के संग्यान में जब भी बात आई तो उन्होंने बड़ी बुरी प्रसंसा किया रत की और तब ये गाता कही योचे वससंतं जीवे दुस्सीलो ए समाहितो एकाहं जीवितं सेो सीलवन तस्य जायो योचे वससंतं जीवे दुस्सीलो ए समाहितो योचे का मतलब है जो और यानि और जो वससंतं जीवे का मतलब है वस माने होता है वर्सा वो सत्त माने होता है साल भर को यानि कि कोई अगर साल भर भी सो साल सत्तंग माने सो होता है यानि कोई सो बरस तक भी जीवे दुस्सीलो ए समाहितो यानि दुस्सील के साथ में जो सीन है उसके वो दुस्सील है पाप सीलो के साथ में ए समाहितो ए समाहितो का मतलब है ए सम्मा सहित यानि जिसमें समता नहीं है जो इस्थर नहीं है जो एस्थर चित से है जिसका मन डावाडोल है कभी इधर भागता है पाप में कभी उधर भागता है कोई अगर सो बरस भी जी है जिसके सीलख खराब हो जिसमें स्थिता नहीं है जो उसका चित्र डावडोल भागता है पाप के दर्मों के लिए एक आहं का मतलब है कि केवल एक ही जीवितंग सेयो का मतलब है जिये नस्रेष्ट है यानि कि एक वार का ही जीना स्रेष्ट है कब सील वन तस्य जाइनों सील वन तस्य का मतलब है जो सील वान है और जाइनों का मतलब है जो ध्यानी है ध्यान लगाता है यहनि कि जो ध्यान लगाता है जो सील का पालंग करता है उसका एक वार का जीवन ही बहुत स्रेश्ट है उसके मुकाबले में जो व्यक्ति दुसील है जिसने बहुत पापकर्म किये है सारे दुसीली दुसील है और जो जिसका जो मन है वो इधर उतर भागता है चाहें वो 100 वरस तक भी जीए कि इस गाथा का मतलब है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छामू दूतियं पी दम्मं मर्सेण गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छामू दूतियं पी दम्मं मर्सेण गच्छामू दोखियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी दोखियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी ततियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी कामे सुमिच्छ चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी